किसान भाइयों नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पारस धाकड़ में स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले आलू की तेजी मंडी रिपोर्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मुझे वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट मिल रहे थे कि आलू का भाव क्या रहेगा दोस्तों और आलू की हमें तेजी मंडी रिपोर्ट दीजिए। तो दोस्तों उनके अनुसार ही मैं आलू की तेजी मंडी रिपोर्ट बना रहा हूँ। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक करें। दोस्तों इस वीडियो में हम ये बात करेंगे आलू की तेजी मंडी रिपोर्ट के बारे में, आगे आने वाले मार्च महीने में क्या लहसुन का भाव रहेगा। दोस्तों आपको पता होगा कि नवरात्र आने वाली है, तो दोस्तों नव नवरात्र के अंतर्गत आपको लहसुन में तेज़ी देखने को मिली थी और अब अब जो नवरात्र आ रही है उसमें भी आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों इन सभी टॉपिकों के बारे में हम विस्तार पूर्वक बात करते हैं। उसके पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास के घंटे के निशान पर भी आप अवश्य बटन दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो के नए नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिले। दोस्तों अगर हम आलू की बात करते हैं तो अगर मैंने यूट्यूब पे देखा आलू की तेज़ी मंडी रिपोर्टों के बारे में तो बहुत ही कम आलू की तेज़ी मंडी रिपोर्टें हमको दिखाई दी, जिससे कि दोस्तों किसानों की मांग बढ़ रही है कि हमें आलू की तेज़ी मंडी रिपोर्टें यूट्यूब पर नहीं मिल रही हैं, तो हमें यूट्यूब के द्वारा आप हमें आलू की तेज़ी मंडी रिपोर्ट दीजिए। तो उस उनके लिए मैंने कुछ मेहनत करके कुछ जानकारी इकट्ठी की है तो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों आपको पता होगा कि अब नवरात्रि आने वाली है, तो दोस्तों नवरात्रि आज आने वाली है तो नवरात्रि के आसपास आपको आलू में बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों क्यों तेज़ी देखने को मिलेगी? क्योंकि दोस्तों जो आलू होता है वो नवरात्रि में आलू की डिमांड ज़्यादा होती है। जो चिप्स आलू होता है उसकी डिमांड तो बहुत ही ज़्यादा होती है, उसके अलावा जो अन्य आलू होते हैं उसकी मांग भी बढ़ती है। तो हम ये सब बोल सकते हैं कि नवरात्रा के आसपास या नवरात्रा के अंदर आपको आलू में तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि इनकी डिमांड या मांग जो किसान भाई लोग होते हैं उनकी और व्यापारियों की मांग बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आपको नवरात्रा के आसपास दोस्तों अगर हम बात करते हैं आलू के स्टॉक के बारे में, तो दोस्तों अगर आप आलू का स्टॉक करते हो तो आप आलू का स्टॉक को बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं कर सकते, क्योंकि दोस्तों इसकी कोई लिमिट होती है, वहाँ तक ही आप इसका स्टॉक कर सकते हो। अगर इसके अलावा आप ज़्यादा स्टॉक करते हो तो यह सड़ने और आपके फसल पूरी तरह ख़राब होने की संभावनाएं पूरी रहती हैं। तो दोस्तों इसका नियमित रूप से आप जब भी जब जब आपको तेज़ी देख, देखने को मिले तब तब आप अपने अपने माल को बेचते रहे। दोस्तों इसके लिए आप व्यापारियों से जुड़े रहिए, जो मंडी में व्यापारी होते हैं उनसे जुड़े रहिए और जो भाव ताव आते हैं उनसे जुड़े रहिए। तो आपको दोस्तों जब भी आपको तेज़ी दिखे तो आप बेचते रहे। व्यापारी वो जब कह दे कि आप अपने माल को ले तेज़ी दिखाई दे रही है, तब आप माल को ले जाए। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, आपका माल है, आप जाने कौन सी मंडी में बेचे, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। अपने विवेक से ज़रूर काम ले, दूसरों की बातों में ना आवे। दोस्तों, उसके बाद में भी अगर आपको तेज़ी नहीं दिखाई दे और आप हमको दोष देवे तो हमारा कोई दोष नहीं होगा, आप अपने विवेक से ज़रूर काम लेवे। दोस्तों, अगर हम अब बात करते हैं कि आप आलू को रोके या बेचे, तो दोस्तों यह तो सभी के मन में प्रश्न होते हैं कि आलू को आप रोकना चाहिए या बेचना चाहिए। तो दोस्तों, अब आलू को आपको जब जब भी आपको तेज़ी मिले तब तब थोड़ा करके निकालते रहे, क्योंकि दोस्तों इसका स्टॉक आप ज़्यादा समय तक नहीं कर सकते हो, तो आपको माल को तो बेचना ही पड़ेगा। तो जब जब भी आपको फ़ायदा हो, आपका माल लगे कि अब हमें तेज़ी दिखाई दे रही है, उस उस समय आप अपने माल को निकालते रहे तो आपका माल भी बिक जाएगा और पैसों की भी अच्छी आमदनी हो जाएगी। तो दोस्तों, आप अपने माल को नवरात्रा के आसपास तेज़ी दिखाई दे, देगी, उस तेज़ी में दे, देख देवे तो आपको अच्छा ही फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, अगर हम आसपास की मंडियों की बात करते हैं, मंदसौर मंडी, नीमच मंडी, इंदौर मंडी, सुजानपुर मंडी और आजारपुर मंडी, इसके अलावा कोटा मंडी, इन सभी मंडियों में आलू का भाव लगभग एक समान चल रहा है। दोस्तों, आलू का भाव सभी की आसपास की मंडियों में एक समान ही रहता है, ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं होता है, सौ दो सौ रुपये का उतार चढ़ाव चलता रहता है, लेकिन सभी मंडियों में यही रहता है। दोस्तों, आप सभी मंडियों के भाव की जानकारी रखिए और जहाँ जिस मंडी में आपको तेज़ी देखे उस मंडी में आप अपने माल को ले जाकर बेच देवे तो आपका माल बिक जाएगा और अच्छे पैसों की आमदनी हो जाएगी। तो दोस्तों, बस आज के वीडियो में इतना ही। आलू की तेज़ी मंडी रिपोर्ट की जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर कोई भी जानकारी बाकी रही हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय जवान, जय किसान।